ओके, अब हम फाइंड करेंगे influence line diagram for concentrated load ठीक है। अभी क्या हुआ था, लास्ट में हमने देखा था कि जो हमारा लोडिंग था वो यूनिट लोड था, ठीक है। पर अब क्या होगा, हर जगह यूनिट लोड तो मिलेगा नहीं, वो कुछ वैल्यू का मिलेगा। सपोज 100 किलो न्यूटन का मिल रहा है या 200 किलो न्यूटन का मिल रहा है या जितना भी किलो न्यूटन का मिल रहा है या जैसा भी वैल्यू मिल रहा है। तो अब उसके लिए हम कैसे सॉल्व करें, तो चलो एक न्यूमेरिकल ले लेते हैं Concentrated load का। सपोज़ ये हमारा सिंपली सपोर्टेड बीम है, ठीक है, और हमको बोला है कि यहाँ पे लोड लगा हुआ है जो कि 10 किलो न्यूटन का है, और ये डिस्टेंस 5 दी हुई है और यहाँ पे 15 दी हुई है डिस्टेंस। यहाँ पे दो रिएक्शंस हैं, आर ए और आर बी, ठीक है। और अब बोला है कि हमको मैक्सिमम पॉजिटिव shear force और मैक्सिमम नेगेटिव, यानी कि मैक्स पॉजिटिव shear force और max negative shear force calculate करना है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इसी स्ट्रक्चर पे हमारा यूनिट लोड को पहले यहाँ से यहाँ ट्रांसफ़र करेंगे। ओके, यहाँ पे वन किलो न्यूटन का यूनिट लोड को ट्रांसफ़र करेंगे, राइट। और इसका इन्फ्लुएंस लाइन डायग्राम बनाएंगे। तो हमको पता है कि इसका इन्फ्लुएंस लाइन डायग्राम कुछ इस तरीके का बनता है। ओके, ये फाइव है, ये फिफ्टीन है, ठीक है। अब इस ऑर्डिनेट की बात की जाए तो ये होता है ए बाई एल, यानी कि फाइव अपॉन ट्वेंटी फाइव, यानी कि point two five, five by twenty, तो ये होगा पॉइंट टू फाइव, ठीक है। और ये वाला होता है L minus A upon L, यानी कि इसका वैल्यू होता है, सीधा सीधा लिख देता हूँ मैं, पॉइंट सेवन फाइव होगा, राइट। तो हमको दोनों के ऑर्डिनेट पता चल गए, ठीक है। अब क्या पूछा है, maximum positive shear force, max positive shear force. तो ये क्या होता है, load into ordinate, right. In simple language load कितना है हमारे पास, टेन है, मतलब अब पॉइंट लोड से अब बाहर आ जाओ, ठीक है। अब जो लोड है वो हंड्रेड, क्योंकि हमारे पास इन्फ्लुएंस लाइन डायग्राम से ऑर्डिनेट पता चल गया। एक बार ऑर्डिनेट पता चल गया उसको, जैसे सपोज लोड वन होता तो वन से मल्टीप्लाई करते, अब बढ़ते गया बढ़ते गया दस गुना हो गया, यानी कि टेन हो गया। सो टेन इंटू ऑर्डिनेट, यानी कि दस दस और इन्फ्लुएंस लाइन डायग्राम इसके ऊपर रख दिए तो कितना टोटल निकल गया।
तो ये हो गया फोर्स इंटू ऑर्डिनेट। अब हाँ, मैक्स पॉजिटिव और मैक्स नेगेटिव के लिए किससे कौन से को मल्टीप्लाई करना है, राइट। तो मैक्स पॉजिटिव की जब बात कर रहे हैं तो ऊपर वाले से मल्टीप्लाई करना है, और मैक्स नेगेटिव शियर फोर्स की जब बात कर रहे हैं तो यहाँ पे भी लोड इंटू ऑर्डिनेट होगा, तो यहाँ पे जो लोड है उसके साथ हमारा नीचे वाला ऑर्डिनेट होगा, यानी कि ऊपर वाले के साथ पॉइंट सेवन फाइव और नीचे वाले के साथ पॉइंट टू फाइव, राइट। ये नेगेटिव बोला है तो ऑब्वियस आप समझ जाओ कि जो लाइन के नीचे उसको नेगेटिव मान लो, मान लो अभी के लिए, तो ये नेगेटिव, तो नेगेटिव के लिए नेगेटिव ऑर्डिनेट को लेंगे और पॉजिटिव के लिए ऊपर वाले ऑर्डिनेट को लेंगे, दोनों को सॉल्व कर दो, ये हो गया सेवन पॉइंट फाइव, ये हो गया टू पॉइंट फाइव। सो हमको दोनों का वैल्यू निकल गया पॉजिटिव और नेगेटिव शियर फोर्स का। अब हमको बेंडिंग मोमेंट निकालना है सपोज, तो ये कुछ ऐसा टाइप का बनेगा बेंडिंग मोमेंट का डायग्राम, इन्फ्लुएंस लाइन डायग्राम। और ये ऑर्डिनेट होता है, मैंने बताया था A by L into L minus X या फिर L minus X upon L into A. Okay, तो इससे हम सॉल्व करेंगे तो ये आएगा, सपोज यहाँ आ रहा है three point seven five metre आ रहा है ऑर्डिनेट इसका। तो बस यहाँ पे भी हमको बेंडिंग मोमेंट निकालना है, जो कि यहाँ इस पॉइंट पे निकालना है जो कि फाइव की दूरी पे है। तो सीधा सीधा लोड इंटू, इसका भी यही करेंगे, लोड इंटू ऑर्डिनेट। तो लोड टेन दिया हुआ है और इसका ऑर्डिनेट आया थ्री पॉइंट सेवन फाइव, ये हो गया thirty seven point five kilo newton पर kilo newton metre. So ये हमारा बेंडिंग मोमेंट निकल गया, ये हमारा मैक्सिमम पॉजिटिव और नेगेटिव शियर फोर्स निकल गया। तो ये था यूनिट जब concentrated load लगा रहता है तो इन्फ्लुएंस लाइन डायग्राम से कैसे सॉल्व किया जाता है। Okay, thank you.